नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर Pawan Basniwal आपका स्वागत करता हूं, वेलकम करता हूं। दोस्तों, यदि आपको गैस से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो रही हो जिसमें आपको बहुत ज़्यादा डकार आती हो या छाती में जलन हो रही हो या पेट में जलन हो रही हो, आपका जी मचलाता रहता हो, बार-बार मुंह में खाना आता हो, जो खाना खाया हुआ है वो, इसका मतलब आपको सीवियर acidity है। इस acidity की ही आज बात करने वाले हैं, मतलब इसमें कौन सी दवा जनरली दी जाती है। आपको digene का नाम पता होगा, digene क्या होता है या digene से रिलेटेड संपूर्ण जानकारी देने वाला हूं, जैसे कि किस किस बीमारी में दिया जाता है, इसके कोई साइड इफेक्ट है क्या, इसको क्या सावधानी रखनी चाहिए, ये किस किस फॉर्म में आती है, किस किस फॉर्म का मतलब टेबलेट, कैप्सूल वगैरह इस तरह का आता है क्या, इस दवा को लेने का सही तरीका क्या है या इस दवा में होता क्या है, ये दवा कैसे काम करती है या ये दवा आपकी acidity को परमानेंटली ख़त्म करती है क्या, ये सभी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ। मतलब ये सारे सवालों का आपको पूरा जवाब मिलने वाला है। एक एक करके हम इन सभी सवालों का जवाब ढूंढने की कोशिश करते हैं, तो आप मेरे साथ बने रहिए, पूरा वीडियो देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिले। दोस्तों, यहाँ पे एक चीज़ और बता दूं, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को इनेबल कर लें। दोस्तों, शुरुआत करते हैं अपन ये digene कौन-कौन सी बीमारी में जनरली यूज की जाती है, इसका क्या फायदे होते हैं। दोस्तों, आपको यदि पेट फूलता है, डकार आती है या गैस की जैसी प्रॉब्लम है या पेट की बेचैनी है, इन सबको दूर करता है, इनमें राहत दिलाता है। acidity और इनडाइजेशन से रिलेटेड जो समस्या है आपकी, उनको भी वो दूर करता है। कैसे दूर करता है? जो पेट में एसिड होता है उसके लेवल को कम करता है, जिससे आपको फायदा मिलता है। इस तरह से दोस्तों ये बीमारी में काम आती है। अब बात करते हैं इसके कौन-कौन से साइड इफेक्ट है। जब बात साइड इफेक्ट की आती है तो जनरली इससे रिलेटेड कमजोरी हो सकती है, आपके कब्ज वाली शिकायत हो सकती है जिससे आपको भूख ना लगे, और कभी-कभी आपको दस्त लगने की प्रॉब्लम हो सकती है, मतलब डायरिया वाली सिचुएशन हो सकती है। दोस्तों, ये साइड इफेक्ट होते हैं जो बहुत कॉमनली ऑब्जर्व रहते हैं, मतलब आपको कोई बहुत ज़्यादा सीवियर इफेक्ट नहीं आता। यदि फिर भी इसके लेने से आपको कुछ ऐसे साइड इफेक्ट लग रहे हैं जो अनयूजुअल है या इसके कुछ है, तो आपको उस समय आपको बिना देरी के अपने डॉक्टर से इमीडिएटली कंसल्ट करके पूरा ट्रीटमेंट लें ताकि आपको कोई फर्दर कॉम्प्लिकेशन ना हो। दोस्तों, अब अपन बात करते हैं इसकी कौन-कौन सी सावधानी रखनी है इसको लेते टर्म समय। तो सबसे पहले मैं ज़रूर बोलूँगा डॉक्टर की सलाह से कोई भी दवा लें। यहाँ पे दूसरा है, इसको खाना खाने के बाद में लिया जाता है और दवा को पूरी लें जिस तरह से आपको डॉक्टर ने बोला है। इसके साथ आप ना तो शराब पिए हैं। गर्भवती महिलाओं को और दोस्तों बच्चों की दूध पिलाने वाली माताओं को डॉक्टर की सलाह से दवा लेनी चाहिए। यदि आपको इससे रिलेटेड कोई एलर्जी है तो दवा को बिल्कुल कतई नहीं लेना चाहिए। यदि आपको किडनी या लीवर से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो आपको ध्यान रहे, यह डॉक्टर की सलाह किए बिना आपको ये दवा बिल्कुल भी नहीं लेनी चाहिए, आपको और ज़्यादा समस्या हो सकती है। दोस्तों इस digene की कौन-कौन सी डोजेज फॉर्म आती है, जब बात डोजेज फॉर्म की आती है तो सबसे पहले digene का सिरप आता है जो इसमें ऑरेंज फ्लेवर में आता है, 200 ml की पैकिंग में भी आता है और 450 ml की पैकिंग में भी आता है। उसी तरह से मिंट फ्लेवर भी आता है इसी digene syrup का, जो सेम पैकिंग की तरह होती है। उसी तरह से मिक्स्ड फ्रूट फ्लेवर भी में भी आता है। अब ये पेशेंट पे डिपेंड करता है कि कौन सा फ्लेवर उसको लेना है और वो आपको उस तरह से कैसे करना है। जब बात इसको लेने की आती है, मतलब इसको किस तरह से आपको लेना चाहिए, जनरली 10 ml या 2 चम्मच खाना खाने के बाद में या रात को सोने के जस्ट पहले आपको इस दवा को लेनी होती है। जब भी इस दवा को ले, जो सिरप आती है उसको लेने से पहले अच्छे से मिक्स कर ले। मिक्स करने के बाद में आप लें और डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही आपको बच्चों को देना है। ज़्यादा डोज ना लें, नहीं तो आपको फर्दर कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं। नेक्स्ट digene की इसमें टैबलेट भी आती है जो ऑरेंज फ्लेवर में आती है, जो जनरली 15 टैबलेट के, के फॉर्म में आती है। ऑरेंज फ्लेवर जनरली बहुत अच्छा लगता है। उसी तरह से मिंट फ्लेवर भी आता है, कुछ पेशेंट्स को मिंट फ्लेवर के फॉर्म में भी इसको यूज किया जाता है। और उसी तरह से दोस्तों मिक्स्ड फ्रूट फ्लेवर में भी आता है, जो अगेन ये कहता हूँ 15 टैबलेट के पैकिंग में आता है, जो इसको लेना और इसको कैरी करना बड़ा आसान होता है। यहाँ पे इसको लेना कैसे, रात को खाना खाने के बाद में या रात को सोते समय लेना होता है। 2 से 4 गोली इसको चबाना होता है या इसको चूसना होता है। डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही आपको डोज लेनी है, इसको ज़्यादा डोज बिल्कुल भी नहीं लेनी, नहीं तो प्रॉब्लम हो सकती है। फिर आता है दोस्तों digene Ultra Fizz के नाम से जो ये सेसे पाउडर आता है। ये सेसे पाउडर एक तो लेमन फ्लेवर में आता है और दूसरा सेसे पाउडर ऑरेंज फ्लेवर में आता है। इस ऑरेंज फ्लेवर या जो लेमन फ्लेवर का जो सेसे पाउडर आता है उसको आपको लेना कैसे, इस पाउडर को आपको एक गिलास पानी में घोलना है दो और आपको इसको पी जाना है। इसको 2 से 3 घंटे बाद में आप दोबारा ले सकते हैं यदि आपको समस्या का सॉल्यूशन नहीं हुआ। लेकिन ध्यान रहे 24 घंटे में ज़्यादा से ज़्यादा आपको 3 डोज ले सकते हो, 3 डोज से आपको ज़्यादा नहीं लेनी है। और डोज भी आप डॉक्टर की सलाह के अनुसार डिसाइड करें तो आपके सेहत के लिए बेहतर होगा दोस्तों। तो digene में होता क्या है या इस तरह से ये किस तरह से काम करती है, अपन सबसे पहले बात करता हूँ। digene में जो चीज़ें होती है बेसिकली एंटासिड्स होते हैं, जो magnesium aluminium silicate hydrate, dried aluminium hydroxide gel और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, ये तीनों एंटासिड के फॉर्म में होता है। साइमेथिकोन इसमें होता है और फ्लेवरिंग एजेंट होता है। फ्लेवरिंग एजेंट का मतलब मिंट फ्लेवर या ऑरेंज फ्लेवर डिपेंड करता है। तो दोस्तों ये काम कैसे करती है, सबसे बात करता हूँ काम की।
इसका मतलब जो तीन जो दवा होती है, जो magnesium aluminium silicate hydrate, dried aluminium hydroxide gel और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, ये तीनों की तीनों एंटासिड के फॉर्म में होता है, जो एसिड के लेवल को कम करता है। मतलब जो एसिड आपके स्टमक में है उस स्टमक के एसिड को लेवल को कम करता है, उसके न्यूट्रलाइज करता है, जिससे आपकी एसिड एसिड कम होता है। एसिड कम होते ही आपको acidity से आराम मिलता है। साइमेथिकोन दोस्तों क्या करता है, जो आपके स्टमक में बबल्स बन जाते हैं, जिसमें आपका पेट में फुलाव आ जाता है, उन बबल्स, गैस के बबल्स को दोस्तों बनने नहीं देता, जिससे आपको क्या होता है, गैस से रिलीफ मिलता है। इस तरह से आपको ये फायदा करता है। दोस्तों फ्लेवरिंग एजेंट पेशेंट की एक्सेप्टेबिलिटी के लिए बनाया जाता है, मतलब मिंट फ्लेवर, ऑरेंज फ्लेवर या लेमन फ्लेवर, वो स्वाद के लिए बनाया जाता है। तो इस तरह से दोस्तों इस, इसका काम करने का तरीका हो गया। इसी क्रम में मैं आपको एक चीज और बताऊंगा, इसका ओवरव्यू कहेंगे, जिसमें ये कंप्लीटली एसिड को खत्म कर देता है जो आपके स्टमक में सिक्रेट हुआ था और गैस बबल नहीं बनने देता। इसका मतलब ये हुआ, इस दवा को जब तक आप लेंगे आपको acidity से आराम मिलेगा। लेकिन दोस्तों यदि आपको acidity है और परमानेंटली ये दोस्तों इलाज नहीं करता, इसका मतलब ये हुआ कि आपको यदि एसिड सिक्रेशन लगातार हो रहा है तो आपको एसिड सिक्रेशन लगातार हो रहा है तो ये सिर्फ न्यूट्रलाइज करता है आपको जो एसिड सिक्रेशन हो रहा है। मतलब ये हुआ कि आपकी परमानेंट जो acidity का जो रीजन है उसको खत्म नहीं करता। तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, acidity के लिए इलाज के लिए आपको क्या करना चाहिए, इसके लिए आपको कुछ घरेलू उपाय और अपनी डेली दिनचर्या आपको कुछ चेंज करनी चाहिए ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। इसके लिए मैंने आपको आपको स्क्रीन पे भी एक लिंक बताया हुआ है और इसका आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा, जिसमें आप क्लिक करें और पूरे के पूरे घरेलू नुस्खे और आपके डेली दिनचर्या के बारे में मैंने आपको डिस्कस किया हुआ है, जिससे आपको फायदा मिलेगा। यदि उसको फॉलो करेंगे तो आपको जो acidity की जो प्रॉब्लम है वो धीरे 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 परमानेंटली खत्म हो सकती है। दोस्तों ये digene से रिलेटेड मैंने आपको जो जानकारी दी है, acidity से रिलेटेड जानकारी दी है, आपको कैसी लगी दोस्तों कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। और ये, कोई भी दवा लेने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर ले लें और जो दवा लेते हैं वो फार्मासिस्ट वाली शॉप से ही आपको खरीदना चाहिए ताकि आपको पूरी उस दवा की जानकारी मिले। दोस्तों यहीं पे लास्ट में आपसे यही कहूंगा, चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को इनेबल कर लें। यदि ये काम आपको अच्छा लगा तो अपने दोस्तों को, अपने फ्रेंड सर्किल को, अपने फैमिली मेंबर्स को शेयर जरूर कीजिएगा। और आप इस काम को सपोर्ट करना चाहते तो थैंक्स का बटन दबाना ना भूलें दोस्तों। इसी के साथ मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। Thank you, thank you once again.